ने कि अरे श्रीयों डूस्ते विघ्र में अज्सेर डेखिए अगर को आइब को आप हमारे वीडियो साबस्तराइब कर सकते हैं उसके अलावा आप मारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं और मारी वीडियो को दोस्तों कोशिश किया कि जिए कि मकमल देखें तो उसे आपको हमारी वीडियो की पूरी समझ भी आएगी आपको अचा हासा के अंगादा हो जाएगा कि उसमें अप उसमें कियो क्यों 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 इसके अपको पीज़ँ गुमिंग फिश लिल्ड करेंगे जो के आएख का लेन्डे का इस बासिइट सीड़ शहाल स onde के चीप प्रायश के अदर मिल जाते हैं तो आजे देखते हैं कि आज हमने कौम सा जो गेमिंग PC है वो बिल्ड करना है तो यह दोस्तो बीजिवली यह Dell का Inspiron 660 का मॉडल है जो कि आज हम इसको गेमिंग PC के अंदर कर लेंगे यह multi-purpose PC है जिसको आप इससवास कर सकते हैं आफ इससी की तरुबे भी योस कर सकते हैं तो इससी को अप खुर्ष कर सकते हैं और गेमिंग PC के तौर भी आप इसको यूज कर सकते हैं तो यह ड़िपेंड आप दो और कलता है कि जो आप भी निड है उसके अकॉर्डिंग आप इस सिस्टम को आप इस पीसी को आप यूज़ कर सकते हैं चलिए दोस्तों मैं आपको पहले इस पीसी को तोड़ा सा ओवर्वीव दे रहता हूँ यह बिसिवली दोस्तों जैसा कि मैं आपको इसका नाम बता चुका हूँ यह डेल इंस्पारन 660 मॉडल है और यह कोर आई थ्री बेस्ट एक सिस्टम है जिसके अंदर कोर आई थ्री का प्रसेसर लगा हूँ है और इसके फर्न पर आपको नी। आपको बॉस्ती चुक्रस के लिएक को जाएंगी यहां पर डॉली एक लगता प्रसेसरा को जाएंदिर पार्भा यहां पर नीचे आपको यह ब्रेंडिंग देखने को मिल जाएगी जैसे अब इसको अन करेंगी तो यह LED भी अन हो जाएगी और नीचे आप Core i3 Intel का जो ब्रेंडिंग है वो देखने को नजर आ रही है तो मैं अगर इसकी हम बैक साइड की उपर देखें तो यहां पर आपको एक पावर स्प्लै देखने को मिल जाएगी जो के 300W की पावर स्प्लै के अंदर इंस्टॉल की गी है जो के बिल्ट-इन डेल की तरफ से ही आती है और अगर इसके अब मदरपोर्ट के इंपट आउपट यूनित के ऊपर देखें तो यहां पे इंस्पाइरन 660 का जैसा के आप देख सकते हैं के ब्रेंडिंग भी फिर्डिशनल पूर्ट उप्डीशनल पूर्ट ग्यूती है जिसे पीसी आउवराल इसके अदर जो एर फ्लो है अच्छा रहता है और आपका जो किसी काफी मतलब हीट नहीं होगा किसी भी इन्वार्मिंट के अंदर उसके अंदर एक्सपेंटिबिलिटी की भी आपको चौर अप्शन देखने को मिल जाती हैं अब हम इसका अगर इंटर्नल व्यू देखने दोस्तो तो यह जो सिस्टम है डेल इंस्पारंट सिक सिस्टम यह अंदर से इस तरह का देखता है और इसमें आपको दो जो रैम के मोडूल हैं वो देखने को मिल जाएंगे आप इसके ओपर डिडिया-3 की जो दो रैम की स्टिक्स हैं वो लगा सकते हैं और मैक्सिमम आप इसको 16GB तर मजीद भी इसको इन्हांस करना चाह रहे हैं तो यह 8-8GB के आपको दो रैम की स्टिक् देखने को मिल जाएंगे और इसमें वाइफ़ी कार्ड भी आपको बिल्ट-इन ही इंस्टॉल मिल जाएगा और इसको ऊपर आप वाइफ़ी इंटरनेट भी इंजॉय कर सकते हैं इसके अंदर आपको पीसे एक्सप्रेस इस्टी की स्लोट भी देखने को मिल जाएगी वहा कार्ड, वीडियो कैप्टर कार्ड, लैंड कार्ड या कोई भी इस तरह का एक्स्ट्रा जो ऑप्शनल जो कार्ड है वह आप इसको उपर लगा सकते हैं तो एक्सपेंडिबिलिटी के हिसाब से भी यह सिस्ट्म आपको काफी जादा सूप करेगा उसके लावा आप अगर इ इस सिस्ट्म का दोस्को ओवर्ल वियू था और इसके अंदर अब हमने यह जो इसकी जो इसकी बायर डफाल कंफिक्रिक्रेशन होती है यह कोर आए 3 की प्रोसेसर के साथ आता है जो के 322-0 की सीरिस के साथ आता है और यह 3.3 GHz का 2.4 थ्रेड वाल प्रोसेसर है बिसिकली और यह 55 TDP मैकसिमम जो है उसके साथ आता है और 3 MB की केश मैमदी की साथ भी आपको देखने को मिल जागा तो काफी ज़दा एनरजी एफिशेंट प्रोसेसर और प्रोसेसर जो के 3rd जोनेशन के अंदर आता है और उसके लावा आपको इसके अंदर जो फोर जीबी ग्राम है डि को मिल जागी और साथ इसके अंदर आपको जो कारट रीडिर की वी देखने को मिल जागी जरो को फ्रेट साइड पे आपको देखने को मिल जागी जब 22 namo metr के processing architecture के साथ आता है तू को chart thread के साथ ये processor आता है 3.3 gigahertz की based frequency के साहए ये फिफ्टी 5W की dd-p के साथ आता है और इसके अंदर आपको जो built-in graphics है, Intel HD Graphics 25,000-series की भी डेखने को उन जाएंगा, अगर आप बेदिक outsider graphic card यूज नहीं करना चाहरे हैं और बेल्टिंग graphic card की यूज उनले हैं थे तक तक ही सकूद्ध श काहरे है भी यू यू आपको आट इसके कंदर देखने को मिल जाएंगी और ग्राफिक Phone 3rd generation का प्रोसेसर है, अगर आप कल को अप्ग्रेड करना चाह रहे हैं तो Core i5 3rd generation और Core i7 3rd generation का प्रोसेसर भी इसी system के उपर Dell Inspiron 660 के उपर इंस्टाल कर सकते हैं और अपनी system को मजीद अप्ग्रेड भी और अप्ग्रेड कर सकते हैं और उसके बाद जो दोस्कों हमने इसके अंदर जो अप्ग्रेड करनी है तो उसमें हमें बाइड अप्ग्रेड वाल यह सिस्टम 4GB RAM के साथ है तो हमने 4GB की और स्टिक इसके अंदर लगा लेनी है क्योंके 500GB या 250GB के साथ आती है अगर आप इसको अप्ग्रेड करना चाहते हैं तो आप इसको मैक्सिमम 1GB के साथ अप्ग्रेड भी कर सकते हैं अगर आप इसको इसकी जो अगर आपके पास बजट अवैलिबल है तो यह 72RPM के साथ आती है और 6GBPS का डेटा ट्रांस्परर आ आपको देखने को मिल जागा और 64GB के साथ भी आपको देखने को मिल जागी अब इसको मैक्स अपड़ेड है दोस्तों वह आप्शनल है वह मैं आपके ओपर शोड़ रहा हूं कि अगर आप इसको अपड़ेड करना चाहरें ऐसा गेमिंग PC के तो पिर तो आपको अगर आप यह 5 राम के साथ लगा यह 2 GB का ग्राफिक का अगड है और यह ड्रेक्ट एक्स 12 को भी सुपोर्ट करता हो यह आप इस ग्राफिक काड को और भी कर सकते हैं यह 4th जनरेशन का का इसके अदर GCN आर्पिटक्छर जो है वो यूज किया गया और इसके अंदर VR का एक्सपिरिंस जैसे 5G, GTF5, आपकी Call of Duty, उसके लावा फॉर्टनाइड और जितने की आपकी मौडरन टाइटन्स हैं, यह सारे के सारे उनको रन करने की किपड़िलिटी रखता है, तो अगर आप इसको ग्राफिक कार्ड की भी कॉस्स इसके अंदर एड करेंगे तो यह 8-9000 का आपको यह ग ग्राफिक कार्ड भी आप इसके अघ्यायर के अघ्यायर कर सकते हैं और सेम Ihnen तंटी पे आप succeeds अर आप मेडियम सैटिंग और यह लो सैटिंग और भी आप इसके अफटे अप सारे बिया MA State पर अगर उवर्यव कि अज्डर मेजिच के अब इसको उपर प्लेूर अरना चाहा तो फ़र भी यहां के आपके एक ग्राफिक कार्ड की जूरत होगी और जो इसकी कास्ट जो एड होगी दोस्तों थे आलमुस्त यह इसकी कास्ट है हमारे जो गिमिंग की सिरी यह 20,000 के अक्रीब आपको देखने को मिल सकती है क्यूंके जो ग्राफिक कार्ड है हमारा यही 8-9 हमें तक्रीबर आफ्लान मार्कीट से पढ़ जागा तो यह आप क्यूबर डपेंड करते हैं कि आप इसको किस मस्ते के लिए यूज करना चाह रहे हैं as a home PC, as a office PC, as a professional work के लिए अगर आप इसको यूज करना चाह रहे हैं तो फिर मेरे ख्याल में आपको एक इस ग्राफिक क अगर पास एड़ कर दें तो यह थूइंटी थार्गन पीट के अंदर आपको यह जो PCI को देखनी को मिल सकता है और यह काफी अची परफॉरमंस है और यह आल अरॉडर जो PCI आप उसको कह से थे हैं और यहाँ डिपार्टमेंट के अदर आपको काफी अची परफॉरमंस करने की capability रखता है तो आयोप दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी आप मुझे चैनल मोजसवर टीव को सबस्क्राइब कर लें और साथ ही बैल आकन को प्रेस कर दें सबसे पहले लेटिस वीडियो देखने करें उसके लाब आप मारी वीडियो को लाइक और कर सकते हैं और मारी वीडियो को आप दोस्तों लाइक जूर कर दिये किजिए उससे हमारी जो काफी हो जाती है तो मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो के साथ तब ते के लिए टेक कियर अलाहाफिस